हेलो दोस्तों, Surin solid constructions में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बात करने जा रहे हैं दरवाजे को सुंदर दिखने के लिए की गई पाइलिंग के बारे में। जैसा कि आप देख रहे हैं, थंबनेल में भी आपने देखा होगा और वीडियो में भी आप देख रहे होंगे, ये जो दरवाज़ा है इसका लुक कितना सुंदर आ रहा है। इसकी वजह है पाइलिंग। आजकल लोग जो है अपने घर को सुंदर बनाने के लिए जाने कितने पैसे खर्च करते हैं, लेकिन ये एक पाइलिंग वाला जो चीज़ है वो आपके लुक, घर के लुक को एकदम ही सोबर कर देता है और बहुत ही सुंदर कर देता है। आप देख सकते हैं कि पाइलिंग जो है चौखट जो होती है चौखट पे की गई है और यहाँ आप देख सकते हैं ये कॉर्नर नहीं बना हुआ है ताकि जो चोट है कोने से चोट लगती है तो ये चोट नहीं लग रहा लगे इसमें, इसलिए एक फ्रेम ही बिठा दिया गया। सबसे पहले जो आपकी चौखट है चौखट पे एक फ्रेम लगाया और उसके बाद जो अंदर साइड से है प्लाईबोर्ड को फिर से लगा दिया गया है और उसके बाद जो है इस पे सरमैका लगाया गया है। तो आप देख सकते हैं सारे दरवाजे की पाइलिंग उसी तरह से की गई है। आप ये देख सकते हैं। ये वीडियो मैं आपके लिए खास करके लेके आई हूँ ताकि आप लोगों को पता चले कि कितना सुंदर दिखता है और आप भी अपने घरों में ऐसी पाइलिंग करवाएं। और इसका खर्चा भी ज़्यादा नहीं आता है। एक रूम यानी कि एक दरवाजे की पाइलिंग में आपको लगभग एक से डेढ़ प्लाईबोर्ड सात बाई चार का खर्च हो जाता है। ये देखिए, तो इसे करते कैसे हैं, तो ये चौखट जो होती है चौखट पे ही ये जो प्लाईवुड है उसकी पाइलिंग की कर दी जाती है, कवर की जाती है चौखट को पहले, और उसके ऊपर सरमैका लगाकर ये क्लियर कंप्लीट कर दिया जाता है। आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत दिख रहा है ये घर, ये जो टूर है। और एक बात और, ये पूरी जो आप वेंटिलेशन के लिए जगह छोड़े हैं या फिर अलमीरा वगैरह बनवा रखा है आपने, उसमें भी आप सेम उसी तरह से पाइलिंग कर सकते हैं ताकि इसका लुक और भी सोबर आए। ये सब ये देख सकते हैं आप, ये एक अलमीरा की तरह बना दिया गया है। इसमें आप शोकेस भी कह सकते हैं, कुछ भी कह रख सकते हैं। ये शीशा लगा के आप इसमें कोई भी यूटिलिटी का जो भी हो अपना काम कर सकते हैं। उसके बाद ये देखिए दूसरा दरवाज़ा, यहाँ भी पाइलिंग का सेम वर्क किया गया है। और बाथरूम आप देख सकते होंगे, ये जो बाथरूम है बाथरूम में भी सेम पाइलिंग का वर्क किया गया है। किचन का दरवाज़ा है, ये आप देख सकते हैं कि दो बार करके जो डिज़ाइन बना हुआ था ऊपर वाले में वो इसमें नहीं है। ये जो नीचे के दरवाजे हैं उस पर सिंगल पाइलिंग वर्क की हुई है। इसमें कॉर्नर, ये जो आप कॉर्नर देख रहे हैं इससे चोट लगने की डर होती है, लेकिन ऊपर वाले जो पाइलिंग देख रहे थे आप उसमें चोट लगने की डर नहीं होता क्योंकि उसका कोना निकला हुआ नहीं होता है।
ये देख रहे देख रहे हैं आप कि कोना इसका निकला हुआ है, इसीलिए आजकल जो है वो डबल पाइलिंग की जाती है उस तरह की, ताकि चोट लगने का डर ना रहे। लेकिन लुक ये भी बहुत सोबर देता है। आप देख रहे हैं कि कितना खूबसूरत दिख रहा है। नीचे से बिल्कुल पाइलिंग की जाती है। अब इसके पीछे देखते हैं, जो हमारा चौखट है उसको पूरी तरह से कवर करना होता है और चौखट को कवर करके उसी पर दरवाजे को लगाया जाता है, ताकि देख सकते हैं आप ये, ताकि कितना सुंदर दिख रहा है ये पीछे से भी, आगे से तो इसका लुक सुंदर है ही और पीछे से भी है। ये देखिए, बिल्कुल ही एकदम खूबसूरत सा लुक आ रहा है इसका। उसी तरह से अगर आप रूम में शोकेस वगैरह बनवाने के लिए कुछ रख, कुछ रखने के लिए या टीवी या फिर आपकी फ्रेम वगैरह, फ़ोटो फ्रेम बनवाने के लिए रखना चाहते हैं तो उसमें भी करवा सकते हैं। फिर खिड़की में भी आप करवा सकते हैं। कॉर्नर्स फूटेंगे नहीं खिड़की के, क्योंकि कॉर्नर अगर फूट जाते हैं, चोट लगने से कॉर्नर में अगर टूट फूट हो जाती है तो फिर वो लुक उसका ख़राब हो जाता है। आप ये देख रही हैं, ये सेम कलर की अलमीरा बनी हुई है एकदम ऊपर तक, और ये स्लाइडर गेट है उसमें भी उसी तरह से पाइलिंग की गई है। ये स्लाइडर गेट देख रहे हैं आप, ये बालकनी में जाने का रास्ता है। स्पेस की कमी हो जाए तो स्लाइडर गेट को लगाएं। और ये देखिए कि कितना अच्छी तरह से ये अलमीरा के पीछे उसको एडजस्ट किया गया है, कितनी अच्छी तरह से वो अलमीरा के पीछे चला जा रहा था। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको ये वीडियो और इस घर का टूर? तो आपको पसंद आया ये घर? अगर आपको भी पसंद आया है तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें, ताकि जो लोग इस तरह की वीडियो देखना चाहते हैं उन तक ये वीडियो पहुंच जाए। Thanks for watching.